जी आएनू प्यारे विद्यारतियो शिख्ट क्लास दी मैथ दी बुक तचप्टर नमबर फोर बेसिक जियोमेट्रिकल आइडियाज वदी एक्सरसाइज 4.2 इस वीडियो विच करन जा रहे हां ते इस दे नाल नाली असी इस एक्सरसाइज ना रिलेटर जडे नोट्स ने प की तो अनू एक्सरसाइज करन विच कोई तंगी परिशानी ना आवे सो तुसी सारे अपनी नोट्बुक लेलो ते पैन लेलो ते जीडियां गल्ला तो नू समझाईयां जानगी यां वो तुसी सारीयां अपनी नोट्बुक विच नोट डाउन कर लेनियां ते उननू की तरह समझ लेना है पहली डेफिनेशन है बचो कर्व्स जिन्हों सी कहा देने है पंजाबी मीडियों वाले बच्चना ली वकर ठीक है ड्रॉइंग्स ड्रॉन विदाउट लिफ्टिंग दी पैंसिल फ्रॉम दी पेपर मली कोई भी अकार खेचया जावे पेपर दे उत्त फुट्टा कोई नी यूज करना कोई दूसरा साद नी यूज करना पेपर लेया पैंसिल लेई ते कुछ भी खेच़ के ड्रॉग करना शुरू कर देता Свेक है उन्हों क्या जानता है कर्व पर पैन नू चकणा नी एगा थीखे और curves are the result of doodling और scribbling doodling scribbling के उन्दे पिर कुछ भी जरूसे किने कीटे माटे कुछ भी तुसी लाइना इदर उदर टेड़ी है बड़ी है खिची जाओ उन्हों के निया doodling और scribbling खीक है English जरूं डूडलिंग और scribbling करने हा so in mathematics उन्हें गल बच्चों बड़ी त्यानना देखना in mathematics गनिद्धी पाशा विच a straight line is also classified as a curve जड़ी सिद्धी रेखा खिची जाओ है सिद्धी लाइन पर फुट्टे तो भी ना ओनू भी कर्व ही क्या जन्दा है ठीक है सब्सक्राइब डेफिनिशन परिवाशन उन्हें चंगी तरह याद कर लेना है उनमें आया थे उदारन दिते नहीं देखो एवे पैन ना इदर ड्रॉग गीता दिस इस कर वो इदर शुरू होया इस तरह करके इस तरह करके एगया एगया आय वनोट लिफ्टी अब दा पैन में पैननी चेक है यह भी कर बन गया फिर मैं ड्रॉग करता गोल पोटेटो जालू जा अभी कर बन गया एवे चंदरमा बनाता एग देखो दिस इस अलसु कर एम आठा बनात सा एट लेटिया होया एट ठीक है ना लाइंग एट सो दिस इस अलसु कर्व सो दीज आर एग्जम्पल्स होफ कर्व सो इस डेफिनेशन नो तुसी चंगी तरह समझ लगना है कि स्टेट लाइन इस अलसु कंसीड़ेड एज़ा कर्व प्रोवाइड इस ड्रॉन इट सेल्फ इस जा इस गाल दर सिंपल कर बस इक्को लाइं दी पर वाश्य अकर्व विच ड्रॉस इस अपने आप लुट्टे ना उन्हों क्या जंदा है सिंपल कर वे दिखो कि टेवी क्रवी क्रॉस नहीं कर रहे है इथे जाके गया ओक्य विद्टे नहीं कट रहा इख है हाहा आ गया ठीक है ना है चंद्रमा आ गया so they are not the lines are not crossing each other ठीक है the curve is not crossing itself so it is a simple curve उन्हों जदो वसी non-simple curve देखांगे तो उन्हों simple curve होर स्पष्ट हो जाएगा और देखिए non-simple curve a curve which crosses itself जड़ा अपने उन्हों cross कर जए उन्हों क्या जानता है non-simple curve उन्हों क्रोस कर ले नहीं थे यह देखो कट गया थे lines have crossed मलीक दुझे line नों कट देता है होगा cross cross curve non-simple curve हो गया simple curve does not cross itself non-simple curve crosses itself but doctors flaw Read though a क्रोस करता है एक गया गया 2 इन्हों क्रोस करता या द्रड़ा ऐगा यह एए क्रोस करता है kuqya है56 करता है ठीकी गी गर्यूमों कितरम अक्ष 115 विंस Kalau ज tast मिधा , अक्रोस कर गया, आ ठाया है ए एकरोस मिधा So these are non-simple curves ठीक है बच्चो So curve दी definition पहले असी पड़ी फिर असी simple curve दी पड़ी और non-simple curve दी पड़ी और एक दो किसम दे होर curve नहीं है आओ भी देखिए Open curve Open curve के डान दा बच्चो A curve is set to be an open curve if its ends are open कोई भी वकर नो सधारन ओ खुली वकर open वर्क दा मतले खुली वकर खुली वकर होगा है जयदे दोनों सेरे खुले रहें आपसे जुड़न ना एक सिरा एगा है खुले ने आपस जुड़े नहीं है एक सिरा इत्थे एक सिरा इत्थे दूजा सिरा इत्थे आपसे नहीं जुड़े एक सिरा इथे वे, एक सिरा इथे वे, आप सिच नहीं जुडे, एक सिरा इथे वे, एक सिरा इथे वे, आप सिच नहीं जुडे, एक सिरा इथे थे, आप सिच नहीं जुडे, एक सिरा इथे, एक सिरा इथे, आप सिच नहीं जुडे, एक सिरा इथे, एक सिरा इथे, एक सिरा कर्रावस रbooks चाई उपल होगे या सभ चाई नॉन संपल होगे देखू एनों कर्वे करस कर लिया वन कोर में नान से से सर फिरौन कर्वे कम ऑनoll पन अघ्रों में अलटा अंटाव है क्लोज़ गर बंद Paradise सर न ना, end बंद ओगे हैं, देखो, इधरव शुरू किता, सिरा सिरे न जुड़ गया, closed curve, a curve is set to be a closed curve if its ends are joined, जे दोनों सिरे जुड़ जान हैं, देखो, इत्य जुड़ गया, इत्व शुरू किता, इत्वे अके इत्य जुड़ गया, इत्व शुरू किता ऐसे रह इत्थे जुड़ गया So these are closed curves. This is closed non-simple curve, closed simple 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 curve. क्यों? Because they don't cross each other. एथ है देखो एक, दो, तिन, चार, पांच. These are simple closed curves. एड़ा है एड़ा है एनने cross भी कर लेया थे बंद भी आगा है. So it is non-simple closed curve. ठीक है बच्यों? So curve दी definition पर ले पड़ी है अपना. ठीक है? A line, a curve, a drawing drawn without lifting a pen or pencil. ठीक है? Doodling or scribbling is known as curve and straight line is also termed as curve. फिर असी पड़ेया simple curve, फिर non-simple curve, फिर open curve, फिर closed curve. बच्यों बड़ा important है, इननों चंगी तरह समझ लवो. ठीक है? बहुत सारे उदारन देके तो उननों समझा देता है. हुण आगया बच्यों एक position in a figure या position in a curve. ठीक है? In a closed curve, उनने closed curve विच आएगा position दी गल, open curve विच आएगा चीज लागुनी हुंदी. So in a closed curve, thus there are three parts. एच इतने हिस्से उनने. Interior, inside of the curve. अर्थाद कर्व दा अंदरला हिस्सा, जेड़ी चीज उनने केर लई, बंद कर लई अपने अंदर. Interior, अंदरला हिस्सा, boundary, जन्हों वह सी कहने है, सरहद, border जड़ा, border. On the curve, exterior, बारला हिस्सा, outside of the curve. उनने देखो, दारन न समझा जेगा. एए एक closed curve है, देखो. इसे closed curve, एक बिंदू इत्छे हैं, point x, एक बिंदू गेर उत्ते हैं गी है, z, एक बिंदू बार अगी, y. सो की बन गया, दस, x is in the interior of the curve. x is in the interior of the curve. y is in the exterior of the curve. y बार गा है, कर्व दे बार गा है, exterior of the curve. z is on the curve, boundary दे उत्ते हैं. किते भी boundary उत्ते हैं कोई चीज होए, पसी कह मांगे on the curve, ते boundary तो हटके अंदर ले पासे आ जाए, we say it is inside the curve, और in the interior of the curve, ते boundary तो बार चला जाए कि ते भी, ऐसारे पासे all around, ठीक है, ते सी का मांगे it is in the exterior of the curve, और it is outside the curve, ठीक है जी, आउगे चलिए, region, the interior of a curve together with its boundary is called its region, उन बचे करवे देखो बंद बंद वकरे, it is a closed curve, बांडरी नूँ नाड लाएके ते अंदर ले सारे हिससे नू लाएके क्या जानदा है region, ठीक है, so किसी भी closed curve थी boundary, including its interior part, is known as its region, ठीक है बचे ओ, है निकी निकी गलना या नूँ चेते रखना है, नूँ आगे बचे बड़ा महत्यपूर्ण polygon, polygon उनों सी कहने है बहु पुझ, उन पॉलिगोन दी definition किये बचे एक लाएं दी definition है, उननों चंगी तरह याद कर लेना है, रट्टा मार लेना है, चंगी तरह कंठ कर लेना है, अब पॉलिगोन इज़ा simple closed curve, simple भी ये, closed भी ये, उन simple दा मतलब असी पड़ चुकिया है, बचे वो simple curve केड़ा है, simple curve है, जे दे विच लाइन क्रॉस नहीं कर दी, वो simple curve है, अना, where the curve does not cross itself, जित्थे वकर दी रेखा, एक अपने आपनों नहीं कट दी, उननों केने simple curve, ते closed where the both ends are joint, both ends are not open, बंद हो जण, दोनों से रे, उनों closed, so it is simple, polygon is a simple closed curve, पर एक शर्थ हो रही है, made up entirely, उनने पूरन तौर थे, of line segments, सिरफ ते सिरफ रेखा खंड तों बनेया होगे, अर्थात, क्योई भी चीज, कुमदी होए उत्ते थले आली नहीं होए, सिद्धी स्पस्ट रेखा खंड लाइन होने चीजए दिये, उनों दारन ले लिए देखो, एपॉलिगों एगा है, क्योंकि देखो, एपॉलिगों एगा है, क्योंकि देखो, एपॉलिगों एगा है, क्योंकि देखो, एपॉलिगों एगा है, क्यों एपॉलिगों एगा है, क्यों एपॉलिग segments and the curve is closed and curve is simple it is not cutting itself this is also a polygon straight line line segment the curve is closed and the curve is simple this is also polygon this is straight line segment line segment line segment line segment and the curve is not cutting itself, curve is not crossing itself and both the ends are closed, both the ends are joined so these are all examples of polygons अभी देखली, polygon की नहीं हैगा यह देखो, this is not polygon अभी देखली, line segment this is line segment this is line segment, this is line segment अभी line segment रिखा कंडे पर ऐप अभी polygon क्यो नहीं हैगा because it is not a simple curve polygon has to be a simple curve ठीक है, a closed यहागा the ends are meeting it's a closed, but it is not simple curve, it is a non-simple curve because it is crossing itself so a polygon नहीं हैगा फिर देखो, this is also not polygon the curve is closed this is line segment, this is line segment, but this is not line segment, a line segment नहीं हैगा so it is not a polygon उन्हें देखिये, this is a closed curve it's a simple curve but it is not a polygon why, because this is line segment this is line segment, this is line segment this is line segment, but this is not line segment, a line segment नहीं हैगा ठीक है न? उन्हें देखो, this is also not polygon why, because a simple curve ते है, it's a closed curve but this is line segment this is line segment but this is not line segment, रिखा कंड नहीं है इस करके, these four are not polygons, बड़ा important है, यह नों चंगी तरह, अच्छी तरह समझ लो, ठीक है बच्चो, आप पॉलिगोन दी डेफिनेशन नों चंगी तरह रटा लालो, चंगी तरह समझ लो, ते यह examples नों अपनी notebook वीच, copy down कर लो, ते ना लिख लो, के यह polygons है गेने, यह polygons नह है ठीक है, ठीक है जी, आउगे चलिए, okay sides, पॉलिगोन दी sides ही definition की है, देखो, the line segments forming a polygon are called its sides, जड़े बच्चो, line segment उन्देने, उननों उन्स पॉलिगोन दी की क्या जंदा है, sides क्या जंदा है, यह पुजामा क्या जंदा है, ते एक और चीज़े, adjacent sides, any two sides, कोई भी दो पु point, उनना था सांजा, जड़ा, एक अंत बिंदू होए, अंत बिंदू सांजा होए, end point is common, are called adjacent sides of the polygon, और देखें उनना, एक पॉलिगोन आगा है, पेंटागोन आगा है, पेंटागोन मींस 5 sides, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है ना, स्वेदे नाम देते हैं, A, B, C, D, उनने इच साइट के polygon, एक साइट जाएगी हैं, देखो, a line segment ने न, A, B is a line segment, B, C is a line segment, C, D is a line segment, D is a line segment, and E, A is a line segment, so all these line segments of a polygon are known as sides of the polygon, ठीक है, को अगला आगया बच्चे ओ, एडजेसेंट साइट करिया ने, एडजेसेंट साइट मिस लागवियां पुजावा, तो ओधी definition की है, any two sides with a common end point, एडजेसेंट साइट है, line segment, every line segment है, so B is a common end point of line segment A, B, and line segment B, C, इस करके, A, B, पते B, C are एडजेसेंट साइट, उन्हें दो साइट लेलो बच्चे ओ, CD and BC, so CD and BC विच देखो है की हो गया, C is the common end point, so BC and CD are adjacent sides, उन्हें बच्चे देखो इद्दा example लेने हैं, एक BC लेलो, एक EA लेलो, EA, they are not adjacent sides, एलागवियों कुछ हमान नहीं आगियां, क्योंकि EA विच थे BC विच कोई भी common point नहीं हैगा, there is no common point, कोई भी सांजा बिन्दू, सांजा अंत बिन्दू नहीं हैगा, एक तो दुझरों दूर दूर रही हैं, टुटियों ही हैं रहो, EA है इते हैं गया, थे BC इते हैं गया, there is no common point, so BC and EA are not adjacent sides, so यह में ग्रूप लिख देता है सारा, केड़ी केड़ी sides, रही हैं adjacent, AB and BC, CD and DE, BC and CD, CD and DE, DE and EA, यह कोई सारी हैं ते लिखें, and EA and AB, so AB and BC, BC and CD, CD and DE, EA and AB, they are adjacent side pairs, ठीके बच्चे हो, so AB, BC, BC, CD, CD, DE, DE, EA, EA, AB, ठीके न, so AB, बच्चे कि थे miss होगया, मैं औरको, DE and EA, यह मिस हो गया, यह भी लिखे लेना, D, E, E, A, यह भी लिखे लेना, D, E, E, A, यह भी लिखे लेना है, अगे चलिए, वर्टेक्स, वर्टेक्स ही उन्दा है, the meeting point of a pair of sides is called its vertex, meeting point, मलकी दो रेखामा, दो जड़ियां, sides ने, पॉलिवन दियां, वो जित्थे मिल दियां एक दुझे नू, उन्हों उस point उन्हों क्या जन्दा है, वर्टेक्स, शिखर, उन्हों देको sides A, E, and E, D, example लेना, A, E, and E, D, they are meeting at E, so E is the vertex of the polygon, A, B, C, D, E, और देखों, ये सारे vertex के लिए अगने, thus A, B, C, D, and E are the five vertices, vertices आगा बच्चे ओ, vertex दा plural, बहु बचान, अगर एक होए, एक शिखर होए, उन्हों के ने vertex, तेजे, दो या दो तो ज्यादा शिखर होए, उन्हों के ने vertices, ठीके, स्वाए देखो ये दो रेखा खंट ने, two sides are, they are meeting at D, so D is the vertex, C, D, and B, C are meeting at C, C is the vertex, A, B, and B, C are meeting at B, so B is the vertex, A, B, and E, A are meeting at A, so A is the vertex, E, A, and D, E, they are meeting at E, so E is the vertex, So, एक होए, बच्चे, सारे ना याद रख लो, सारे sides, adjacent sides, vertices, ठीके, आउगे चली ये ओर चीज़ देखिए, adjacent vertices, ठीके, adjacent vertices, ठीके, adjacent vertices कड़े अंदेने, the end points of the same side of a polygon are called the adjacent vertices, बच्चे, सारी याँ परिभाशा होए, जड़ी है, definitions ने, एक लाएं दिया, एननों चंगी तरह र ने, ठीके ना, so the end points of the same side of a polygon, उन साइट सानु पता है, line segment, which is forming a polygon is called side of that polygon, ते औरे दो end window होए, जड़ी चुप कर के कुछ लिखना ही नहीं है, सारा सौक है, एक हो लाइन हैगी है, एक हो लाइन है, एक हो लाइन हैगी है, एक हो लाइन है, एक हो लाइन है, एक हो लाइन है the segment is a side, so a and b are adjacent vertices, ea is a side, so e and a are adjacent vertices, ed is a side, so e and d are adjacent vertices, so adjacent vertices are a and b, b and c, c and d, d and e, e and a, एक हो, b and d, एक हो, b and d, एक हो, b and d, एक हो लाइन है, because it is not the two end points of the line of the side, so b and d, or c and a, or c and a, are non-adjacent vertices, मैं नारा गी लिखेता है, पी, adjacent के डे नहीं हैगे, so b and d, or c and a are non-adjacent vertices, ठीक है बच्चे हो, so जडी side होईगी polygon दी, वो देडे दो end bindu वनगे, they are known as adjacent vertices of that polygon, ठीक है, अभी बड़ा important है, और notes ने भी चाखरी पार्ट आगया, इस तो बाद सदी exercise शुरू आजेगी, so diagonals, जेन उसी के नहीं हो, करन, ठीक है ना, so the line segments obtained by joining non-adjacent vertices are called the diagonals of the polygon, मलकी कोई भी दो non-adjacent अपने हो ले लो, vertex, ठीक है, to take any two non-adjacent vertices and join them, what you get is called diagonal, the line segment obtained by joining non-adjacent vertices are called the diagonals of the polygon, polygon है बच्चे हो देखो, pentagon है ते उन देखो, A, B and D are non-adjacent अजोड़े हैं, A diagonal है, A and C are non-adjacent vertices, A, C is a diagonal, E and B are non-adjacent vertices, A नो जोइन कीता है आगया, diagonal, E and C are non-adjacent vertices, so, E, C is a diagonal, so does the diagonals of the polygon A, B, C, D are A, C, A, C, A, D, B, E, B, D, C, E, C, A, Pärल ही आगया, C, A, C बीच आगया, C, A और C, C, A, C, A, D, B, D, B, E and C are the diagonals of this polygon, वेरी वेरी इंपोर्टेंट आई नोट्स नू प्यारे विद्यार्थियो प्यारे बच्चियो अपनी नोट्स पर कुछ सारे नू कॉपी डाउन कर लो वीडियो नू पॉस करके तेनू चंगी तरह दो तिन वार चार वार यह नू पढ़ लो ठीक है आओ उनसी एक्सेस शुर अब बच्चों जे तुसी नोट्स चंगी तरह पड़े ने तो अनू फट पता लग जाएगा अना ओपन कर रोगे उन्देने जेद विच बोध दाएंड जोएंड उन्देखो इत्थे एंड जोएंड आगा एंड लोग वो गया एंड जोएंड जोएंड आगा एंड ए ओपन कर्व, बी क्लोज कर्व, ठीक है, सी ओपन कर्व, डी क्लोज कर्व, यी क्लोज कर्व, सो सिंपल, अंसर आ गया, ठीक है न, आपके चलिए, पिस्टर नूबर टू, केंदे ड्रॉ रफ डाइग्राम, रफ मैंने अपने किजी कोई डी, कोई सेट स्क्वेर, कोई ड्रॉ रफ ड्राइग्राम्स टू इलूस्टेट इन फॉल्फ कर ओंडेग्राम्स, ड्रॉ करो, ए दस्तर न लेई, की विच ज ओपन कर्व, ओपन कर्व केडा ओंदा है, यह था और और गणने क्लोज कर्व, यह बोध अंड्स आ ओपन, सो एक यह ब्रॉ करताह, सिंपल, ओ कर वो गया यह वी क्लोज कर वो गया है वी क्लोज कर वो गया शो एंग गवन जिए फॉर एग्जामपल्स एह र लोग्व द्विय। एक्सेसेज भी आगी यह उन ठीक है ना और देखी क्वेश्टन नंबर थ्री वर्ग अगर इस तरह दा होवे वियर टू पेर्जार एक्वल ओपोसिट प्यार एक्वल और यह दे वराबबर है यह लाइन यह दे वराबबर है फिर उनके रेक्टेंगल इस तरह कर दो एक ट्रेपीजियम है ठीक है यह दे पैरलल होगे अगली क्लास ना जागे तुछी पैंसल ना माणी बड़ी शेड कर दो ते मैं शेड भी कर दी तो तुसी बचो ट्रेंगल स्क्वेर क्वाड्री लेटरल ट्रेपीजियम है नहीं कोई भी ड्रॉप कर सकते हैं उन्हें एक ड्रॉप करन लीक है किने ड्रॉप एनी पॉलिगून ते मैं तुन्हें शेव दारन करव ड्रॉप यह जल o के सोचो व की कि तुसी इस जित्र नू बीना चूके खिर सकते हो ड्रॉप कर सकते हो अधे को में ट्री और किर दा तूग ओ डांगया र इतांगया इतांगया डांगया इतांगया आधे मैं पंझह ए न mislukन में तो ड्रॉप कर सकदे हैं आश्र रहर joint so answer yes it is closed जी हाँ एब बंदबकर है सब्सक्राइब करिए कोश्चन नमबर फाइफ के इलूस्ट्रेट इलूस्ट्रेट मैंने करके दिखाओ उधारन देके समझाओ इफ पॉसिबल जे मुम्किन होए इच वन आफ दी फॉल्विंग विद रफ डायग्राम हेट लिखिया तिनु समभाव नमा ए बी सी नू रफ डायग्राम ड्रॉ करके मलकी खुले हाथनाल फ्री हाथनाल ड्रॉ करके कोई फुट्टा या कोई सेट स्क्वेर या परकार कंपस आ जिस्वरा नहीं जूस करनी ते दस्सो की की कलना दसनी आए पार्ट या ए एगा अ ख्लोस कर वा नोट्स वीच दस चुका मैं ऑ देखिये अ क्लोस कर वा देखो अन इस नृट पॉलिगोन बिकॉस इस नृट आ लाइन सेग्मेंट थिस आल्सो नृट इस नृट ना simple closed curve made up entirely of line segments जडी कर्व सिंपल भी होवे सदारन होवे ठीके ना cross ना करे दुजी कल closed होवे दोनों सिरे जुड़े होन अते सिरफ ते सिरफ सिर्थिव फकोये एक जुछुट दुट सिर्थे नाइड सिर्थिव कर्वनी होना ची ना एको line segment open हे M draw कर दो एनो जो पुथा कर ने पुथा कर दो W बना दो line segment, line segment, line segment, line segment and these two ends are open N पुथा N बना दो यहां सिद्धा N बना दो this is also एदखो इदना गया it's a curve, इदना गया okay इदना गया without lifting the pen without lifting the pen but the ends are not joined so these are open curves बट made up of entirely line segment ठीक है फिर केंदे अब polygon with two sides केंदे कोई polygon दो sides ना बनाओ कि मुम्किन है not possible नहीं बन सकता so part C is not possible मुम्किन नहीं क्यों नाल में explain कर देता है केंदे at least three line segments are required to make a polygon यह लाइन नू चंगी तरहां कंठ कर लो याद कर लो काट तो काट तिन रिखा खंड चाही देने किसी वी बहु पुझ नू बना लई so at least three line segments are required to make a polygon a triangle is the polygon of the of the least line segments तो जड़ा पॉलीगोन है वो बहु पुझे जड़ा काट तो काट लाइन सेग्मेंट तो बन दा है उन्हों क्या जानदा है ट्राइंगल त्री पुझ त्री पुझ तिन पुझ आमादा एड़ा बन दा है यह मैं इत्थे बना दमाई का दखो इत्थे एक लाइन हो पाद माँ त्रेंगल बन जागा त्री पुझ बन जाएगा सो एक दो ते तिन काट तो काट तिन रेखा खंड चाहिए ने अट लीस्ट त्री लाइन सेग्मेंट्स आ रेक्वाइड तो मेक आ पॉलीगॉन एंड पॉलीगॉन विद टू साइट्स कैन नोट भी मेड नौट पॉसीबल ठीक है प्यारे भी दियार थी हो सो एदे नाल टोड़ी है एक्सरसाइज 4.2 इत्थे ही समाथ हों दिये ति तुसी इसी तरह मैनत दे नाल अनुशासन दे नाल दे रंतरता दे नाल अपनी पढ़ाई कर दे रहो ति अग्यवद दे रहो अगली एक्सरसाइज दे वीडियो तक लिए गुड़बाई पड़ा सारे अदा बहुत बहुत अनुवाद रब रखा थैंक यू बरी मच्छ